हेलो क्लास नाइन्थ, कैसे हैं आप सब। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे class 9 भूगोल और आपकी बुक का नेम है समकालीन भारत एक का चैप्टर नंबर फिफ्थ और चैप्टर का नेम आप देखो प्राकृतिक वनस्पति तथा वन्य प्राणी। ठीक है, तो इस वीडियो में हम इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स को सॉल्व करेंगे। तो आप अपनी कॉपी और पेन उठाओ और चलो मेरे साथ क्वेश्चन आंसर्स को सॉल्व करने। तो अब आप देखो इस चैप्टर के अंदर सबसे पहला क्वेश्चन आपके पास आता है वैकल्पिक प्रश्न में। ठीक है, तो देखो रबड़ का संबंध किस प्रकार की वनस्पति से है। ठीक है, तो देखो यहाँ पर आपके चार ऑप्शंस आपको दिए हैं, टुंड्रा, ठीक है, मैंग्रोव, हिमालय और उष्णकटिबंधीय वर्षावन। तो इसका उत्तर आप लिखोगे उष्णकटिबंधीय वर्षावन। ठीक है, यहाँ से कि आप समझना भी ये जो क्वेश्चन है आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम से। ठीक है, तो रबड़ का संबंध किस प्रकार की वनस्पति से है, तो ये याद रखना आप उष्णकटिबंधीय वर्षावन से। ठीक है, फिर उसके बाद देखो सिनकोना, ठीक है, सिनकोना के वृक्ष कितनी वर्षा वाले क्षेत्र में पाए जाते हैं, तो इसका उत्तर आप लिखोगे देखो 100 सेंटीमीटर वाले। ठीक है, उसके बाद अगला आप देखो यहाँ पर है सिमलीपाल, ठीक है, जीवमंडल निचय कौन से राज्य में स्थित है, तो इसका उत्तर आप लिखोगे उड़ीसा। तो इन सबको आप साथ में याद भी करते रहे हैं कि कौन सी जगह कहाँ पर है। ठीक है, सिमलीपाल जो जीवमंडल निचय है वो उड़ीसा में स्थित है। ठीक है, अगला देखो भारत के कौन से जीवमंडल निचय विश्व के जीवमंडल निचयों के लिए में लिए गए हैं। ठीक है, अब विश्व के जो जीवमंडल निचयों में जो लिए गए हैं कुछ जीवमंडल, ठीक है, तो उनमें से भारत का कौन सा है, तो देखो आप यहाँ पर उत्तर होगा आपका मन्नार की खाड़ी और नंदा देवी। ठीक है, इसमें आपके दो उत्तर होंगे। उसके बाद अगला देखो, अब आपके पास यहाँ पर कुछ क्वेश्चन आंसर्स आ गए। ठीक है, तो संक्षेप में आपको उत्तर देना है यहाँ पर। पारिस्थितिक तंत्र किसे कहते हैं, तो देखो पारिस्थितिकी प्राणी तथा अन्य जीव मिलकर भौतिक पर्यावरण का निर्माण करते हैं। ठीक है, अब पारिस्थितिकी क्या होता है, इसमें प्राणी, ठीक है, जितने भी जीवित मतलब जीव जंतु हैं, ठीक है, वो सब कुछ मिलकर और क्या करते हैं, एक भौतिक पर्यावरण का निर्माण करते हैं। ठीक है, जिसमें कि वे एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, क्योंकि आपको पता है हर एक चीज़ एक दूसरे के ऊपर डिपेंड रहती है। ठीक है, मनुष्य किसके ऊपर रहता है, पेड़ पौधों के ऊपर, जीव जंतुओं के ऊपर डिपेंड रहते हैं, और वो किसके ऊपर रहते हैं, वो भी एक दूसरे के ऊपर डिपेंड रहते हैं। जैसे कि आपने एक लाइफ साइकिल पढ़ा होगा, ठीक है, एक चीज़ दूसरे को खाती है, दूसरी चीज़ तीसरे को खाती है, ऐसे ही चलता रहता है। आगे देखो पारिस्थितिक जीवन तंत्र अथवा पारिस्थितिकी का निर्माण करते हैं। ठीक है, पारिस्थितिक जीवन तंत्र में दोनों जैविक तथा अजैविक संघटक शामिल रहते हैं। ठीक है, और अजैव संघटक में उत्पादन के उपभोक्ता शामिल रहते हैं, और जो अजैव संघटक होते हैं उसमें उत्पादक जो होता है और उपभोक्ता, ये दोनों उसमें शामिल होते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद देखो भारत में पादपों तथा जीवों का वितरण किन तत्वों द्वारा निर्धारित होता है। ठीक है, अब भारत में पादप और जो जीव है इन दोनों का वितरण किन तत्वों के तौर पर हम इसको निर्धारित करते हैं, तो देखो भारत में पादपों और जीवों का वितरण धरातल, ठीक है, यानी कि उस वहां पर किस तरह की जमीन है, ठीक है, भूभाग तथा मृदा, जलवायु यानी कि तापमान, सूर्य का प्रकाश, वर्षण वहां पर किस तरह की होती है, इन द्वारा निर्धारित किया जाता है।
अगला देखो यहाँ पर जीवमंडल निचय से क्या अभिप्राय है, ठीक है, कोई दो उदाहरण आपको देने हैं। तो देखो जीवमंडल निचय बहुउद्देशीय आरक्षित क्षेत्र है और इनके अंतर्गत प्रतिनिधि परितंत्रों में जैव, जिसे कि हम अनुवांशिकी विविधता को संरक्षित किया जाता है, ठीक है। उदाहरण के लिए आप देखो यहाँ पर है नीलगिरी, जो कि कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु व नंदा देवी कहाँ है, उत्तरांचल में है। उसके बाद देखो यहाँ पर आपका अगला प्रश्न है, कोई दो वन्य प्राणियों के नाम बताइए जो कि आगे देखो जो कि आपको दिया यहाँ पर उष्ण कटिबंधीय वर्षा और पर्णपाती वनस्पति में मिलते हैं, ठीक है। तो इसका उत्तर आप देखो यहाँ पर आपका होगा उष्ण कटिबंधीय वर्षा वन का प्राणी हाथी है व उष्ण कटिबंधीय पर्णपाती वन का प्राणी शेर है। तो ये दोनों आप याद रखें क्योंकि आपके एग्जाम में आ सकते हैं कि एक उष्ण कटिबंधीय वर्षा वन का प्राणी लिखो तो आप लिखोगे यहाँ पर हाथी, और उष्ण कटिबंधीय पर्णपाती वन का होगा आपका शेर, ठीक है। आगे आप देखो प्रश्न तीन है आपके पास, निम्नलिखित में अंतर स्पष्ट कीजिए, ठीक है। तो वनस्पति जगत और प्राणी जगत में आपको डिफरेंस बताना है। तो देखो इस तरह का आप एक कॉलम बनाओ या फिर आप सीधा हेडिंग वाइज भी लिख सकते हो। तो पहले आप बनाओगे वनस्पति जगत, तो इसमें आप लिखोगे देखो वनस्पति जीवन का पहला स्वरूप है, ठीक है। वनस्पति क्या है, जीवन का पहला स्वरूप है। और प्राणी जगत देखो प्राणियों का विकास वनस्पति जगत के आधार पे हुआ है, ठीक है। अब देखो अब जो प्राणी होते हैं वो पूरी तौर पर वनस्पतियों पे डिपेंड होते हैं, ठीक है, यानी कि हमें दवाइयाँ, खाना पानी, ये सब चीज़ें उनसे मिलती हैं। आगे आप देखो वनस्पति सूर्य से प्राप्त ऊर्जा को खाद्य ऊर्जा में बदल सकती हैं और प्राणी क्या करता है, सूर्य से प्राप्त ऊर्जा को खाद्य ऊर्जा में नहीं बदल सकता। अब प्राणी क्या होता है आपको पता है, वनस्पति क्या होते हैं, वो क्लोरोफिल फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के थ्रू अपना खाना बनाते हैं, ठीक है, जिसमें पानी और सूर्य का प्रकाश इस्तेमाल करते हैं। लेकिन प्राणी क्या करता है, प्राणी डायरेक्ट सूर्य की ऊर्जा से अपने लिए भोजन नहीं बना सकता, वो किस पर डिपेंड होता है, वनस्पति और जीवों पर डिपेंड होता है, ठीक है। तो देखो प्राणी भोजन प्राप्ति के लिए काफ़ी हद तक वनस्पति पर निर्भर रहते हैं, ठीक है। आगे आप देखो यह पौधों के जीवन से संबंधित है। और एक चीज़ आप यहाँ पर देखना, प्राणी जो यहाँ पर प्राणी शब्द है इसमें आप काफ़ी बच्चे सोचते हैं कि सिर्फ इसमें इंसान आएंगे, ठीक है, यानी कि होमोसेपियंस आएंगे, ऐसा नहीं है। प्राणी में हर वो जीव आ जाते हैं, ठीक है। वनस्पति यानी कि पेड़ पौधों इन सब चीज़ों को छोड़ के प्राणी जो चल फिर सकते हैं, ठीक है, वो चीज़ आप याद रखना। प्राणी उसमें अब आपके कीड़े मकोड़े ये सारी चीज़ें और गाय भैंस जंगली जानवर सब कुछ प्राणियों में ही आपके आते हैं, ठीक है। अब आप देखो यह पौधे के जीवन से संबंधित है, यहाँ पर लिखा है देखो, अब यहाँ पर आपको बता भी दिया कि यह पौधे के जीवन से संबंधित है, यानी कि पेड़ पौधे छोटे बड़े जितने भी होते हैं। और दूसरा क्या है यहाँ पर है ये, यह पशु पक्षियों मछली आदि के जीवन से संबंधित है, ठीक है। पशु और इसमें पक्षियाँ भी आती हैं, सारी मछली भी आती है, पानी के जीव भी, जितने जीव हैं। उसके बाद देखो वनस्पति जगत वातावरण से प्रभावित होता है। वनस्पति जगत क्या होता है, जैसे कि आसपास का हमारा वातावरण है, ठीक है, उसमें पॉल्यूशन हो गया, कुछ भी है, और गंदा पानी है, सड़ा है, ये सब चीज़ें हैं, तो ये क्या करते हैं, पेड़ पौधों को अफेक्ट करते हैं, ठीक है। प्राणी जगत अपने आप को वातावरण के अनुसार ढाल लेते हैं। अब आपका क्या है, कोई अगर आपने एक सामने पेड़ लगा दी, मैं आपको अच्छा सा एग्जांपल देता हूँ, आपने यहाँ पर एक पेड़ लगाया, ठीक है, अब मान लो वहाँ पर वातावरण ऐसा है कि वहाँ पर सूखा पड़ गया, वहाँ पर पानी मिल ही नहीं रहा है, ठीक है, तो जो पेड़ है वो वहीं पर रहेगा और आखिर में वो मर जाएगा। पेड़ तो अब इधर फिधर चल नहीं सकता, ठीक है। दूसरी जगह पर वहीं पर एक प्राणी है, ठीक है, वहाँ पर सूखा पड़ा, अकाल पड़ा, ठीक है, यानी कि भूख की वहाँ पर कमी पड़ी या पानी वहाँ पर सूख गया मान के चलो, तो वो व्यक्ति क्या करेगा, वो चल फिर सकता है, वो वहाँ से जाकर दूसरी जगह चले जाएगा जहाँ पर पानी है और वहाँ जाकर वो अपना जीवन व्यतीत करने लग जाएगा। तो प्राणी क्या होता है, वो अपने शरीर को, अपनी चीज़ों को, अपनी व्यवस्था को वो ढाल सकता है, लेकिन वनस्पति ऐसा नहीं कर सकते, वो जहाँ पर है वहीं पर रहेगा, ठीक है, उसको अपना जो आसपास का वातावरण है वो उसे अफेक्ट करता है। आगे देखो, प्राणी वनस्पति को स्थिरता प्रदान करके सहायता करते हैं। अब वनस्पति जो है, जहाँ पर अब सूखा पड़ा है वहाँ पर अगर किसी व्यक्ति का घर है तो वो उसको पानी देगा, ठीक है, यानी कि प्राणी जो होते हैं वो वनस्पतियों की देखभाल करते हैं, उनकी स्थिरता प्रदान करते हैं। लेकिन वनस्पति पूर्णतः जीव जंतु पर निर्भर होता है। अब वनस्पति क्या होते हैं, वनस्पति अब आप देखो जीव जंतु पर निर्भर होते हैं इसमें, ठीक है। अब उसके बाद देखो, भारत में लगभग सैंतालीस हज़ार जातियों के पौधे पाए जाते हैं। भारत में सैंतालीस हज़ार जातियों के पौधे पाए जाते हैं और भारत में जीवों की देखो यहाँ पर एट्टी नाइन थाउजेंड यानी कि उन्नबे हज़ार, ठीक है, कुछ नवासी भी बोलते हैं, नवासी हज़ार प्रजातियाँ पाई जाती हैं। आगे आप देखो सदाबहार और पर्णपाती वन, इसमें भी आपको डिफरेंस बताना है। तो देखो ये वन उन क्षेत्रों में भली भांति पाए जाते हैं जहाँ 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है, ठीक है। सदाबहार वन कहाँ पर पाए जाते हैं, जहाँ पर 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है। पर्णपाती वन, ये वन उन क्षेत्रों में भली भांति पाए जाते हैं जहाँ 70 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर तक वर्षा होती है। अब देखो यहाँ पर एक चीज़ और है, ठीक है, यहाँ पर अगर मैं आपको इसी वीडियो में बताने बैठा तो काफ़ी वीडियो बड़ी हो जाएगी, ठीक है। काफ़ी बच्चों को ये समझ में नहीं आता है कि ये जो बारिश का आकलन होता है कि 200 सेंटीमीटर, 70 सेंटीमीटर, ये वर्षा कैसे होती है, ठीक, वर्षा को कैसा मापते हैं कि ये 200 सेंटीमीटर वर्षा हुई, 70 सेंटीमीटर हुई, ठीक है। तो काफ़ी बच्चों को ये समझ में नहीं आता। अगर आपको ऐसा कुछ लगता है तो आप कमेंट सेक्शन में बताओ, मैं अलग से एक वीडियो बना के आपको वहाँ पर दे दूंगा, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। देखो दूसरा, इन वनों में वृक्षों की ऊंचाई 60 मीटर या इससे अधिक होती है, ठीक है। जो सदाबहार वन होते हैं इसमें वृक्षों की ऊंचाई 60 मीटर या उससे भी ज़्यादा होती है और पर्णपाती वनों में 30 से लेकर 45 मीटर तक होती है, ठीक है। आगे आप देखो, इसमें है आपका देखो, वृक्षों में पतझड़ होने का कोई निश्चित समय नहीं होता, ठीक है, अतः ये वन सारे वर्ष भर हरे भरे लगते हैं और इस प्रकार के वनों में वृक्ष शुष्क ग्रीष्म ऋतु में 6 से 8 सप्ताह के लिए अपनी पत्तियां गिरा देती हैं, ठीक है, पतझड़ जिसे आप कहते हैं। उसके बाद आगे आप देखो, इसमें आगे और पॉइंट है आपके पास, इन वनों में पाए जाने वाले वृक्ष आब आबनूस, ठीक है, अब अब ये वृक्षों के आपको नाम दिए हैं, आबनूस, महोगनी, रोजवुड और रबड़ और यहाँ पर है सिंकोना, ठीक है। और इन वनों में पाए जाने वाले वृक्ष बांस, साल, सागवान और देखो शीशम, चंदन, पीपल, नीम आदि ये सब हैं। और ये सघन वन है इसलिए इनको काटना आसान होता है, ठीक है। और ये क्या है, ये वन ज़्यादा सघन है, ठीक है, तो यहाँ पर आप लिखोगे इसलिए इनको काटना आसान है।
तो देखो यहाँ पर जो आपको दिए हैं सदाबहार वन है ना, ये क्या होते हैं, बहुत ज़्यादा सघन होते हैं, यानी कि घने होते हैं, ठीक है। तो इनको काटना आसान नहीं होता, जबकि जो पर्णपाती वन होते हैं ये मतलब इतने सघन नहीं होते, ठीक है, यानी कि पेड़ जो होते हैं खुले खुले दूर दूर होते हैं, तो इनका काटना आसान होता है, ठीक है। आगे आप देखो प्रश्न चार आपके पास क्या है, भारत में विभिन्न प्रकार की पाए जाने वाली वनस्पति के नाम आपको बताने हैं और अधिक ऊंचाई पर पाए जाने वाली वनस्पति का ब्यौरा आपको देना है, ठीक है। तो देखो भारत में वनस्पति के निम्नलिखित प्रमुख प्रकार पाए जाते हैं, जैसे कि उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, उष्णकटिबंधीय कंटीले व वन तथा झाड़ियाँ, और अगला देखो पर्णपाती वन, मैंग्रोव वन, ठीक है। तो देखो पर्वतीय क्षेत्र में तापमान की कमी तथा ऊंचाई के साथ साथ प्राकृतिक वनस्पति में भी अंतर दिखाई देता है, ठीक है। आगे आप देखो हजार मीटर से दो हजार मीटर तक की ऊंचाई वाले भागों में आर्द्र शीतोष्ण कटिबंध वन पाए जाते हैं और इनमें चौड़ी पत्ती वाले ओक तथा चेस्टनट, ठीक है, जैसे वृक्षों की प्रधानता होती है, ठीक है। तो ये सब आप याद रखना है कि हज़ार से दो हज़ार मीटर तक की ऊंचाई पर जो भाग होते हैं उनमें आर्द्र शीतोष्ण कटिबंध वन पाए जाते हैं और इनमें चौड़ी पत्ती वाले पेड़ पाए जाते हैं, ठीक है, वृक्ष पाए जाते हैं, जिनमें कि उदाहरण है आपके ओक और यहाँ पर आप देखो चेस्टनट, ठीक है। उसके बाद देखो 1500 मीटर से 3000 मीटर की ऊंचाई के बीच शंकुधारी वृक्ष जैसे कि चीड़, देवदार, सिल्वर फर, ठीक है, और यहाँ पर आप देखो स्पूर्स, ये सब सीडर आए जाते, ये सब पाए जाते हैं, ठीक है। तो आपने देवदार, चीड़, ये सब वृक्ष आपने देख रखे होंगे अगर आप उत्तराखंड से रिलेटेड हैं, ठीक है। यहाँ पर काफ़ी सारे पेड़ हैं और ये वन प्रायः हिमालय की दक्षिणी ढलानों, दक्षिण और उत्तर पूर्वी भारत के अधिक ऊंचाई वाले भागों में पाए जाते हैं, ठीक है। उसके बाद देखो इससे अधिक ऊंचाई पर शीतोष्ण कटिबंध घास के मैदान पाए जाते हैं और 3600 मीटर से अधिक ऊंचाई पर शीतोष्ण कटिबंधीय वनों तथा घास के मैदानों का स्थान अल्पाइन वनस्पति ले लेती है और सिल्वर फर, जूनिपर, पाइन व बर्च इन वनों के मुख्य वृक्ष होते हैं, ठीक है। तो ये सब आप याद रखना, क्योंकि देखो ज्योग्राफी ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आपको काफ़ी सारा याद करने के लिए मिलेगा, ठीक है, हर पॉइंट आपको याद करना पड़ेगा। आगे आप देखो सबसे अधिक ऊंचाई वाले भागों में मॉस, लिचन, घास जैसी टुंड्रा प्रकार की वनस्पति पाई जाती है। अब उसके बाद देखो प्रश्न पाँच है यहाँ पर, भारत में बहुसंख्या बहुत संख्या में जीव और पादप प्रजातियां संकटग्रस्त हैं, ठीक है। उदाहरण सहित आपको इनके कारण बताने। संकटग्रस्त यानी कि जिन पर संकट है, ठीक है, जिनकी संख्या अब कम हो गई है। तो देखो भारत में लगभग 1300 पादप प्रजातियां संकट में हैं तथा 20 प्रजातियां विनष्ट हो चुकी है, ठीक है। विनष्ट यानी कि वो खत्म हो चुकी हैं बिल्कुल भी, ठीक है, उनका बिल्कुल भी वो नहीं बची हैं। और 1300 पादप प्रजातियां अभी ऐसी हैं जिन पे कि खतरा मंडरा रहा है, ठीक है, यानी कि हो सकता है कि खत्म हो जाए, ठीक है, जल्द ही। काफ़ी वन्य जीव जीवन थे कि आप देखो प्रजातियां भी संकट में हैं और कुछ विनष्ट हो चुकी हैं। और काफ़ी वन्य जीवन यानी कि वनों का जीवन, ठीक है, जिसमें आपके सारे वैसे प्राणी भी आ जाते हैं और वनस्पतियां भी आ जाती हैं। तो देखो पादप और जीव प्रजातियों के संकटग्रस्त के कारण, ठीक है, तो लालची व्यापारियों का अपने व्यवसाय के लिए अत्यधिक शिकार करना, ठीक है। अब कुछ लालची व्यापारी होते हैं जिनका वो क्या करते हैं, अपने व्यापार के लिए बहुत ज़्यादा जंगलों में जाकर मतलब जानवरों का शिकार करते हैं, ठीक है, जिससे कि उनकी संख्या क्या हो रही है, लगातार कम हो रही है। अब उनको तो पैसा मिल रहा है, ठीक है, वो तो वहाँ पर मारने के लिए निकल जाते हैं, लेकिन उनको भविष्य का नहीं पता है कि कोई भी चीज़ अगर कमी होती है उसकी, ठीक है, तो उसका भविष्य पर क्या प्रभाव पड़ता है। आगे देखो, रासायनिक और औद्योगिक अपशिष्ट तथा तेजाबी जमाव के कारण प्रदूषण का खत, प्रदूषण से खतरा होता है, ठीक है। अब जो फैक्ट्रीज होती है ये भी क्या कर रहे हैं, लगातार इन फैक्ट्रीज क्या होते हैं, प्राइवेट मालिकों के हैं, ठीक है, तो लगातार अपना मुनाफा कमाने के लिए क्या कर रहे हैं, अपनी कंपनियों को चलाने पर लगे हुए हैं और जो उससे वेस्ट निकल रहा है, कचरा निकल रहा है, उसकी वो कोई परवाह नहीं कर रहे हैं, ठीक है, लगातार उसे पर्यावरण में छोड़ते जा रहे हैं, जिससे कि पर्यावरण, जो पर्यावरण है उसको भी नुकसान होता है और पर्यावरण को नुकसान होगा तो जीव जंतु प्राणी वनस्पति इन सबको भी नुकसान होगा, ठीक है। देखो, विदेशी प्रजातियों का प्रवेश भी एक अन्य मुख्य संकट का कारण है, ठीक है। विदेशी प्रजाति यानी कि जो बाहर से लाई गई प्रजातियां हैं, अब उनको अगर हम ध्यान देंगे तो जो हमारे देश की पहले से ही प्रजातियां हैं उन वो फिर नष्ट होनी शुरू हो जाएंगी। देखो, कृषि तथा निवास के लिए दिन प्रतिदिन वनों की अंधाधुंध कटाई से इनका अस्तित्व संकट में है। अब कृषि या फिर रहने के लिए आपको पता है पॉपुलेशन इतनी स्पीड से बढ़ रही है कि जिसके कारण यहाँ पर प्लॉटिंग या सब चीज़ें, मतलब प्लॉटिंग यानी कि खेत साफ करने पड़े, जंगल साफ करने पड़ रहे, जहाँ पर लोग कृषि के लिए यानी कि अनाज उगाने के लिए काम कर रहे हैं, ठीक है, पेड़ों को नष्ट कर रहे हैं और घर बनाने के लिए, तो इन सब चीज़ों के लिए लकड़ी का इस्तेमाल हो रहा है, तो जिससे क्या हो रहा है कि यहाँ पर अंधाधुंध पेड़ों की कटाई हो रही है, ठीक है। आगे आप देखो, प्रश्न छह है, भारत वनस्पति जगत तथा प्राणी जगत की धरोहर में धनी है, ठीक है। तो देखो इसका क्या उत्तर है, ठीक है। तो देखो, भारत विश्व के मुख्य बारह जैव विविधता वाले देशों में से एक है, ठीक है। लगभग सैंतालीस हजार विभिन्न जातियों के पौधे पाए जाने के कारण यह देश विश्व में दसवें स्थान पर है, ठीक है। और भारत में लगभग पंद्रह हजार फूलों के पौधे हैं, ठीक है। तो देखो अब यहाँ पर भारत में क्या है, पंद्रह हजार फूलों के पौधे हैं, जो कि विश्व में फूलों के पौधों का छः प्रतिशत है। अब देखो, इस देश में बहुत से बिना फूलों के पौधे हैं, जैसे कि फर्न, शैवाल, कवक भी पाए जाते हैं। आगे देखो, वनस्पति की तरह ही भारत विभिन्न प्रकार के प्राणी संपत्ति में धनी है, जहां भी जीवों की संख्या क्या है, देखो यहाँ पर नवासी हजार प्रजातियां मिलती हैं। देश में बारह सौ से अधिक पक्षियों की प्रजातियां पाई जाती हैं और यह कुल विश्व का तेरह प्रतिशत है, ठीक है। यहाँ मछलियों की पच्चीस सौ प्रजातियां पाई जाती हैं, जो विश्व का लगभग बारह प्रतिशत है। और देखो, भारत में विश्व के पाँच से लेकर आठ प्रतिशत तक उभयचरी, सरीसृप तथा स्तनधारी जानवर भी पाए जाते हैं। और यहाँ पर सरीसृप यानी कि सांप वाप जो यहाँ पर क्या करते हैं, रेंग कर चलते हैं, ठीक है। आगे देखो, मानचित्र कौशल जो आपको यहाँ पर दिया है ये आपको स्वयं करना होगा, ठीक है। भारत की क्या करना है आपको, मानचित्र पर निम्नलिखित यहाँ पर आपको दिखाना है उन्हें, ठीक है। तो उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, तो ये सब कुछ आप क्या करें, गूगल पे सर्च करें, आप गूगल पे ही बैठे हुए हैं तो आपको सब कुछ मिल जाएगा। और चैप्टर के अंदर बुक में भी आपको ये सारी चीज़ें दी हैं, ठीक है। उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, दो जीव मंडल नीचे भारत के उत्तरीय, दक्षिणीय, पूर्व और पश्चिमी भागों में, ठीक है, ये आपको बताना है। अब परियोजना कार्य ये तो आप देखो स्वयं कर सकते हैं। यहाँ पर अपने पड़ोस में पाए जाने वाले कुछ औषधि पादप का आपको पता लगाना है, ठीक है। अब आपके पड़ोस में तो मैं जा नहीं सकता, ठीक है, आप कहाँ रहते हैं, तो आप अपने पड़ोस में जाएं, आसपास में देखें आप, वहाँ पर कुछ आपको औषधि पादप आपको मिलेंगे तो उनका आपको पता लगाना है। किन्हीं दस व्यवसायों के नाम ज्ञात करो जिन्हें जंगल और जंगली जानवरों से कच्चा माल प्राप्त होता है, ठीक है। और जो औषधि पादप इनका नाम आपको पता लगाना है, तो आपको पता है आजकल आप गूगल पे बैठे हो, ठीक है, गूगल आपके हाथ में है, ठीक है, पावर्स आपके हाथ में है, आपको क्या करना है, गूगल लेंस खोलना है आपको, वहाँ पर आप स्कैन करो, वो नेम आपको बता देगा, ठीक है। और कोई दस व्यवसाय के आपको नाम लिखना है जिन्हें क्या जंगल और जंगली जानवरों से कच्चा माल प्राप्त होता है। जैसे कि देखो यहाँ पर ऊन बनाने वाले, ठीक है, उनको क्या होता है, जंगल या जंगली जानवरों से उन्हें कच्चा माल मिलता है, ठीक है। आगे देखो, वन्य प्राणियों का महत्व बताते हुए एक पद्यांश या गद्यांश आपको लिखना है, ठीक है। तो ये भी आप स्वयं कर सकते हैं, सब कुछ आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं, ठीक है। वृक्षों का महत्व बताते हुए एक पद्यांश या गद्यांश आपको लिखना है, ठीक है। तो ये परियोजना कार्य है, ये तो वैसे काफ़ी सारे स्कूलों में कराते नहीं है, लेकिन अगर आपके वहाँ कराते हैं तो ठीक है, आप इसे नॉर्मली कर सकते हैं, ठीक है, कोई इतना टफ नहीं है, ठीक है। अपने या अपने परिवार के किसी भी एक सदस्य के जन्मदिन पर किसी भी पौधे को आपको लगा लेना है, ठीक है, और देखिए कि वह कैसे बड़ा होता है और किस मौसम में वो जल्दी बड़ा होता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप करके देख सकते हैं, ठीक है। तो class 9 देखो आप यहाँ पर आपके इस चैप्टर के सारे क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट हो जाते हैं। एंड आप class 9 अदर सब्जेक्ट के क्वेश्चन आंसर वीडियोस भी modern masterji के चैनल पर देख सकते हैं, मैंने सभी पे वीडियो बना रखी है। तो बाकी तब तक के लिए पढ़ाई करते रहें और modern masterji का नाम भी रोशन करें।